नमस्कार दोस्तों, 23 मार्च 1931 यानी आज ही के दिन तीन शहीदों को एक साथ फांसी की सज़ा दी गई थी। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को लाहौर जेल में लाहौर षड्यंत्र केस, जो कि सांडर्स की हत्या के बाद हुआ था, इसके अनुसार फांसी की सज़ा दी गई थी। आइए जानते हैं इनके बारे में। भगत सिंह का पूरा नाम शहीद आजम अमर शहीद सरदार भगत सिंह के नाम से जाना जाता है इन्हें। 28 सितंबर 1907 को पंजाब में इनका जन्म हुआ और इन्हें 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को असेंबली बम कांड में गिरफ्तार किया गया था। इनके जो रचनाएं हैं, आत्मकथा the door to death, ideal of socialism, स्वाधीनता की लड़ाई में पंजाब का पहला उभार और मैं नास्तिक क्यों हूँ, ये इनकी रचनाएं हैं। भगत सिंह के साथ में जो और क्रांतिकारी थे उनके बारे में जानते हैं। सुखदेव का पूरा नाम सुखदेव थापर था। इनका जन्म 15 मई 1907 को लुधियाना पंजाब में हुआ और इन्हें भगत सिंह के साथ ही फांसी दी गई थी। रामलाल थापर पिता थे इनके और माता का नाम रल्ला देवी। 15 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को इनकी गिरफ्तारी की गई। भगत सिंह भगत सिंह और सुखदेव के साथ में जो तीसरे क्रांतिकारी थे वो राजगुरु थे। इनका पूरा नाम शिव शिवराम हरि राजगुरु था। 24 अगस्त 1908 को पुणे महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ। इनके पिता श्री हरिनारायण, माता पार्वतीबाई थीं। इन्हें 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को गिरफ्तार किया गया। इन तीनों ही क्रांतिकारियों पर सांडर्स की हत्या के विरोध में लाहौर षड्यंत्र केस चलाया गया और 23 मार्च 1931 को इन्हें फांसी की सज़ा सुनाई गई। आज हम इन्हें नमन करते हैं और इनके लिए चंद लाइनें हैं। शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पर मरने वालों का यही बाकी निशान होगा। कभी वह दिन भी आएगा जब अपना राज देखेंगे, जब भी ज़मीन भी अपनी होगी और अपना आसमान होगा।